हेलो पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे फ़िज़िक्स, जिसका फर्स्ट यूनिट हम स्टार्ट करने लगे हैं, जो कि फ़िज़िकल क्वांटिटीज़ एंड मेजरमेंट्स के बारे में है। तो सबसे पहले हम जानेंगे फ़िज़िक्स के बारे में कि फ़िज़िक्स होती क्या है, और उसके बाद जब हम आहिस्ता आहिस्ता अपने इस चैप्टर को पढ़ते जाएंगे, हमें फ़िज़िकल क्वांटिटीज़ और मेजरमेंट्स का समझ आता जाएगा। <clears throat> सबसे पहले तो एक क्वेश्चन है, what is physics. अब आप जो फ़िज़िक्स पढ़ेंगे वो होती क्या है, उसमें आप पढ़ते क्या हैं, वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है आपके लिए, ठीक है। सो आप अपनी बुक से अपनी टेक्स्ट बुक ओपन करेंगे, उस पर जो फर्स्ट चैप्टर है फ़िज़िकल क्वांटिटीज़ एंड मेजरमेंट्स, उसमें आप इंट्रोडक्शन टू फिज़िक्स पर आएँ। यहाँ पर यहाँ पर स्टार्टिंग से मैं आपको कॉन्सेप्ट देती हूँ इसका। In nineteen century physical sciences were divided into five distinct disciplines, ठीक है। उन्नीसवीं सदी में जो फिज़िकल साइंसेज हैं इनको पांच ग्रुप्स में डिवाइड किया गया। सबसे पहली थी chemistry, anatomy, sorry physics, chemistry, anatomy, geology and meteorology. अब यहाँ पर ये है the most fundamental of these is the physics. इनमें से जो मोर फंडामेंटल यानी मोर जो बेसिक है, जो बुनियादी है, वो फिज़िक्स है। अब in physics we study matter, energy and their interaction. अब फिज़िक्स में हम क्या पढ़ते हैं, मैटर के बारे में, एनर्जी के बारे में, ठीक है, एंड their interaction. Interaction का मतलब होता है बाहमी ताल्लुक, यानी दो चीज़ों का आपस में ताल्लुक होना या दो चीज़ों का दो से ज़्यादा चीज़ों से आपस में ताल्लुक होना। इसी तरह फ़िज़िक्स में मैटर पढ़ी जाती है। मैटर कितने फॉर्म्स की होती है? As you know matter have three forms, यानी solid, liquid and gas. So solid, liquid और गैस जो मैटर हैं उन पर हीट, uh, जैसे एनर्जी की ब्रांचेज हैं या एनर्जी की फॉर्म्स हैं, हीट एनर्जी, लाइट एनर्जी, जो sound energy, mechanical energy, kinetic energy, ये सारी हीट की एनर्जी की फॉर्म्स हैं। तो ये सारी एनर्जीज़ किसी भी मैटर पे जो असर करती हैं, जो उन पे चेंज लेकर आती हैं, ठीक है, उनको इंटरेक्शंस बोलते हैं। कि अगर पानी है, फॉर एग्जांपल, अगर वाटर है, लिक्विड है, मैटर है ना, लिक्विड है, और जब हम लिक्विड को हम हीट एनर्जी देते हैं तो वो क्या करता है, बॉयल होना शुरू हो जाता है और वो लिक्विड से गैस में चेंज हो जाता है। अंडरस्टैंड? आप लोगों को ये फिज़िक्स की डेफिनेशन मार्क हुई नज़र आ रही है। In physics we study matter, energy and their interactions, कि हम फिज़िक्स में मैटर, एनर्जी और इनके बाहमी ताल्लुक के बारे में मुतालिया करते हैं कि किसी भी मैटर पर किसी भी एनर्जी का क्या असर मुरत्तब होता है, ठीक है। ओके, आपने यहाँ पर ये लिखना है फ़िज़िक्स की डेफिनेशन यहाँ पर अपनी वर्कबुक पे, जो कि यहाँ आपकी टेक्स्ट बुक पे है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर टू है कि write name of nine branches of physics, यानी ब्रांचेस जो हैं फिज़िक्स के उनके नाम लिखें। अब इसी पेज पर ये एक येलो बॉक्स बना हुआ है, एक जो है ना इसके एज पे बुक के, और यहाँ पर ब्रांचेज ऑफ फिज़िक्स हैं और ये नाइन होती हैं। अब इन नाइन का जो है आपने फर्दर फर्दर ये यहाँ पर आपको नाइन पार्टीशंस करके बताई हुई हैं। अब आपने इन नाइन पार्टीशंस में पर जो ब्रांच है ना उसका आपने ना नेम जो है यहाँ पर मेंशन करना है अच्छे तरीके से और इनको याद भी करना है, डिफाइन नहीं करना, जस्ट इनके नेम्स याद करने हैं। मैं आपको एक बार पढ़ के बता देती हूँ। Mechanics, heat, sound, light, electricity and magnetism, atomic physics, nuclear physics, plasma physics and geophysics. Understand? अब आपको नामों से पता चल रहा है। अब जो मैकेनिज़्म होती है वो किसी भी चीज़ की मोशन के बारे में बताती है कि कोई चीज़ हरकत क्यों और कैसे करती है। हीट के बारे में कि हीट कितनी कंसिस्टेंसी रखती है या कितनी हीट किस चीज़ पे कितना असर करती है। साउंड जो है आवाज़ के बारे में है, लाइट रोशनी के बारे में है, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म ये मकनातीसी आलात और बरकी आलात यानी बिजली से बिजली के बारे में। एटॉमिक फ़िज़िक्स में हम पढ़ते हैं कि एटम्स का स्ट्रक्चर, जैसे एटम आप फर्दर आप जब जब आगे जाते जाएंगे केमिस्ट्री फिज़िक्स में आपको एटम का पता चलता जाएगा। Nuclear physics, nuclear physics nucleus के बारे में होती है। प्लाज्मा फिज़िक्स ये भी मैटर्स के बारे में होती है, उनकी आयोनिक स्टेट्स के बारे में होती है। अंडरस्टैंड? एंड जियो फिज़िक्स होती है ज़मीन का जो खुदाई करके जो ज़मीन के तहों में अंदरूनी मुतालिया, अंदरूनी चीज़ों को देख के स्टडी करना है, उसको जियो फिज़िक्स कहते हैं। और आपने ये रीड एंड राइट करनी है फिज़िक्स की definition and branches of physics. Thank you.